एक समय की बात है, एक रीना नाम की लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी। वे अपने माता पिता की इकलौती बेटी थी। उसके माता पिता उससे बहुत प्यार करते थे, इसलिए वह जो भी मांगती थी उसे लाकर देते थे। उसके पिता इतने ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाते थे, लेकिन फिर भी वे अपनी बेटी की हर इच्छा पूरी करते थे। एक दिन रीना ने अपने पापा से कहा, पापा मेरी चप्पल पुरानी हो गई है, क्या आप मेरे लिए नई चप्पल लाओगे? पिता ने अगले दिन नई चप्पल लाने का वादा किया और दोस्तों उसके पिता अगले दिन उसके लिए नई चप्पल लेकर आए। रीना ने नई चप्पल देखकर बहुत खुश हुई और चप्पल पहनकर पूरे दिन मोहल्ले में उछल कूद करती रही। शाम को वह घर आई और चप्पल उतार कर सो गई। अगली सुबह रीना वह चप्पल नहीं पहनती और अपनी पुरानी चप्पल पहनकर खेलने चली जाती है। मम्मी से यह कहकर जाती है कि मम्मी मुझे चप्पल नहीं पसंद है, मैं अपनी पुरानी चप्पल ही पहन। उसकी ये बात उसके पापा सुन लेते हैं। इतने में रीना बाहर खेलने भाग जाती है। रीना के पिता उसके पीछे गए कि बेटा अगर तुमने ये चप्पल नहीं पहननी थी तो तुमने क्यों मंगवाई और और तुमने उसे कल पूरा दिन पहनकर रखा, अब हम इसे वापस दुकानदार को भी नहीं दे सकते हैं। रीना कहती है कि पापा मैंने ये चप्पल मम्मी के लिए मंगवाई थी क्योंकि उनकी चप्पल टूट सी गई है, वह खर्चे के डर से कभी अपने लिए नई चप्पल नहीं मांगती है, इसलिए मैंने वह चप्पल कल पूरे दिन पहनकर रखी ताकि मम्मी उसे वापस ना कर दें। और अपनी बेटी की यह बात सुनकर पापा बहुत गर्व महसूस करते हैं और दरवाजे पर खड़ी मम्मी भी अपनी बेटी की बात सुन रही थी। वह मन ही मन में बहुत खुश हुई और इतनी सी बच्ची में इतनी बड़ी समझ है। दोनों माता पिता एक दूसरे के सामने देखकर मुस्कुराते हैं और बेटी को प्यार करने लगते हैं। सो दोस्तों इससे हमें क्या सीख मिलती है कि हमेशा अपने माता पिता की मजबूरी को समझना चाहिए। दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो इसको याद से याद सबके साथ शेयर करना और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।